Bigg Boss सीजन 14 के घर से Vikas Gupta भले ही इविक्ट हो गए हों, मगर उनकी एक बात को फिर दोबारा से सोशल मीडिया पर उठाया गया है। यानी कि उनकी एक वो बात जो उन्होंने जाते जाते टाइम बोली थी, उस बात को दोबारा से सोशल मीडिया पर लेकर आया गया है, जो Vikas Gupta ने कहा था। जाते जाते मुख्य मुख्य द्वार के पास खड़े हुए, ऐसे करके Vikas Gupta हाथ रखे हुए थे, एक दूसरे के लिए खड़े हो जाया करो, अगर कभी कोई किसी कभी कोई अगर किसी को टॉर्चर करे तो Vikas Gupta ये सब कहते हुए नजर आते हैं, स्पेशली सभी घर वालों से, यार अगर कोई किसी को टॉर्चर करे तो प्लीज एक दूसरे के लिए खड़े हो जाया करो, ऐसे मत बैठा करो गुम गुमशुदा से होकर। तो वो सब Vikas Gupta कहते हुए नजर आए। तो विकास की ये वाली बात सोशल मीडिया पर अब हद से ज्यादा ट्रेंड हो रही है। जी हाँ, ये सब मैं आपसे यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ। बड़े-बड़े फैंस के इसके ऊपर रिएक्शन सामने आ रहा है, I love Vikas Gupta, I support Vikas Gupta. तो ऐसे करते हुए नजर आना सभी फैंस के विकास के साथ में जो भी हुआ वो बहुत ज्यादा गलत हुआ था Bigg Boss सीजन 14 के घर के अंदर। तो ये वाली बात बहुत ज्यादा सोशल मीडिया पर एक बार वायरल हुई और फैंस का एक बार फिर से Vikas Gupta के लिए प्यार देखने को मिला। बहरहाल क्या है आपका कहना इस बारे में, प्यार से कमेंट करके जल्दी से बताइए। लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अपडेट से लगातार आपसे शेयर की जा रही है।